हिंदू यूवा वाहिनी दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष संदीब भतनागर ने प्रेस कॉंफरेंस के जरीए लोगों को संबोधित करते हुए अयोध्या राम जन्न भूमी फैसले पर कहा ये पूरे देश के लिए बहुत ही खुशी का फैसला है इसको हमारे देश की जन्ता को खुशी खुशी शांती के साथ अपनाना चाहिए क्योंकि वर्षो से विवादित रामलला मंदिर का रास्ता अब साखो चुका है साथी देश के लिए शहीद जवानों के लिए भी सरकार को नए कानून बनाने चाहिए महगाई पर रोक लगाने चाहिए क्योंकि महगाई से आम नागरिक पर मार पड़ रही है हिंदू यूवा वाहिनी कोई राजनेतिक पार्टी नहीं है ये एक संगठन है जो जनता से जुड़े हुए लोगों का संगठन है जो जनता के बीच रहकर उनकी समस्याओं को समझ कर कारे करते हैं संदीब जी इस तरीके से एक बड़ा फैसला हुआ है कर चालिज दिन की महनस से ये फैसला सतर साल तक कभी किसी ने नहीं कर पाया है क्या कहेंगे सर इस पर कितनी खुशी महसुशाब कर रहे हैं सर ये तो पूरे भारत के लिए खुशी की बात है संपूर्ण समाज के लिए खुशी की बात है कि सुप्रीम कोट की ने इतना बड़ा डीजन इतना बड़ा इतिहासिक फैसला दिया तो इसके लिए तो हम अपने सवीधान की भी हमें तारीफ करनी पड़ेगी संपूर्ण भारत की जनता को मैं अपनी तरफ से हिंदू युवा वानी भारत की तरफ से बढ़ाई देता हूं कि राम लल्ला के मंदिर बनने का निर्मान का ये रास्ता साफ हो गया सर कहीं न कहीं इसमें आप लोगों का भी हाथ होगा संपूर्ण भारत का हाथ है संपूर्ण जनता का हाथ है सभी धर्मों का हाथ है तो हमारा क्या है हमारत अपना कुछ नहीं है जो है सब परभूराम का ही है तो सर आगे आपका और क्या मांग है कोई है अभी संधीज ही डिली में विधान सभा को चुनाव आ रहे हैं क्या मुद्दे रहेंगे दिली के चुनाव के लिए हम लोग तयार हैं पर यह हमारा आला कमान निटने लेगा के मैं चुनाव लड़ने या नहीं लड़ने अगर चुनाव लड़ेंगे तो हम पूर्ण शक्ति की साथ लड़ेंगे और श्रीपर प्रराराम की अगर हम पर आश राष्टे देख्षे हमारे और पर जो राष्टे काड़ी करनी है वो जो भी डीजन लेगी वो हम सब को मानने हैं फिर भी संदीब जी क्या रणिटी लेकर आप जाएंगे क्या सवाल आप जनता के सामने क्या मुद्धी लेकर जाएंगे देखें सबसे सबसे पहले दिल्ली के अंदर महीलाओ की सुरक्षा हमारा मुद्ध है आप देखते हैं आज की तारीक में भी अगर आप देखें तो महीलाओ को दिल्ली के अंदर सेफ नहीं है उसके बाद आप देखें दिल्ली के अंदर लोकल ट्रांसपोर्ट की सुविधा जो है वो इतनी अच्छी नहीं है इ जिल्ली सरकार ने भी जोगी जोपडियों की बड़ी-बड़ी बाते की ती वहीं पर जाके डो टो जोगी जोपडी वालों से बोला था कि हम फ्लेट खड़ा करके यहां पर आप लोगों को फ्लेट देंगे इस पर क्या कहेंगे आप देखिए एक समझे एक चीज समझे कि वादे करना और उनको निभाना यह बहुत मुश्किल काम है यह राजनितिक पार्टियां आती हैं जाती हैं यह सिर्फ लोगों का मुर्ख होनाती हैं हिंदु युवावानी एक संगठन है हम जनता से जुड़े वे लोग हैं हम ऐसा नही हमारे मीडिया परवारी संदीब सिंग ने हमारे पार्टी परवारी पवन गुपता ने घर घर जा कि हमने लोगों से अपील कर रही थी कि कोई सभी निन्या है लोग शांत रहे हैं तो लोग हमें जानते हैं अच्छे तरीके से कि हम लोग राजनितिक नहीं कर रहे हैं हम उ लोगों की जीते किसी दर्म विशिषिश्की जीत नहीं तो अच्छे से रहें शांती से रहें और भारत की तरक्की के लिए काम करें जिस तहरीक उसके रहें अपने लिए एक सशक्त उमीदवार का चनाव करें